तो गाइस यहाँ पे क्या हो चुका है, हमारा इमुलेटर रन हो चुका है। एंड अब आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे क्या हो गया, हमारा ऐप लॉन्च हो गया, राइट। आप सिंपल, क्योंकि यहाँ पे मैंने जो हमारा डेटा टाइप था ऑलरेडी गाइस मैंने यहाँ पे हटा दिया है, राइट। तो यहाँ पे सिंपल प्ले करके देख लेते हैं। एंड यहाँ पे नेव कंट्रोलर आ गया, ऑन क्रिएट व्यू, एंड इसके लिए क्या यूज़ करते हैं गाइस, इंटेंट फिल्टर यूज़ करते हैं, राइट। तो यहाँ पे क्या आ गया, हमारा गेम वन फ्रेगमेंट आ गया। अब गाइस गेम वन फ्रेगमेंट में इस टाइम में जो हमारी ये शेयर इंटेंट थी, राइट, क्योंकि मैंने इसमें कोई डेटा टाइप नहीं दिया। अब अगर इस कंडीशन को आप ऐसा देख लो कि यहाँ पे हमने कोई डेटा टाइप ऐसा दिया होता जो हमारी जो एक्टिविटी है वो हैंडल नहीं कर पा रही, तो क्या होता। अब अगर हम यहाँ पे शेयर करेंगे तो गाइज यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा ऐप क्रैश हो जाएगा। एंड मुझे ये चीज़ नहीं चाहिए कि हमारा ऐप क्रैश नहीं होना चाहिए, राइट। तो अब क्या कर लेते हैं गाइस, इसमें देख लेते हैं कि कैसे हम इसको क्या कर सकते हैं, रिजॉल्व कर सकते हैं विदाउट एनी प्रॉब्लम। एंड इसके कई तरीके हैं गाइस। एक तरीका है कि सिंपल मैं यहाँ पे क्या कर दूँ, इसको एक्सेप्शन हैंडलिंग, मतलब जो एक्सेप्शन है उसे थ्रो कर दूँ, बट वो तरीका थोड़ा सा एलिगेंट नहीं रहेगा एंड उसमें और प्रॉब्लम्स हैं गाइस। बट इसको हैंडल करने के लिए हम एक तरीका दूसरा कर सकते हैं, एक लॉजिक ये इंप्लीमेंट कर सकते हैं कि यहाँ पे क्या कर ले, हमारी एक्टिविटी को पहले ही टेस्ट करके देख लिए, रिजॉल्व करके देख लिए। अगर कोई एक्टिविटी है जो हमारी इंटेंट को हैंडल कर सकती है तो, तो वो शेयर दिखाए, और नहीं तो वो क्या कर दे, हाइड कर दे, वो दिखाए ना उसे। तो ये वाला बेसिकली क्या कर लेते हैं, अपना एक लॉजिक लगा के देख लेते हैं गाइस कि ये लॉजिक कैसे वर्क करेगा एंड कैसे इसको हैंडल करेंगे, राइट। सो बेसिकली गाइस ये वाली जो हम इम्प्लीमेंट करेंगे, जो अपने मेन्यू में हमें इम्प्लीमेंट करना है, कहाँ करेंगे गाइस, हमारे जो ऑन क्रिएट ऑप्शंस मेन्यू है, राइट। क्योंकि आइटम सिलेक्टेड में नहीं होगा गाइस, ये होगा हमारे ऑप्शन। मुझे क्या चाहिए, हमारे ऑप्शन ही मेन्यू ही क्या ना हो, इन्फ्लेट ना हो, अगर हमारी क्या ना हो एक्टिविटी रिजॉल्व ना हो तो। तो यहाँ पे इसे इनपुट करके देख लेते हैं सिंपल। तो यहाँ पे सिंपल गाइस करके देख लेते हैं कि इफ कंडीशन दे देते हैं, if null double equals to क्या कर लेते हैं, जो हमारी गेट शेयर इंटेंट है, राइट। और बेसिकली गाइस यहाँ पे हमारी गेट शेयर इंटेंट कौन सी है, जो हमने यहाँ पे ऊपर क्रिएट करी है, राइट, जिसमें हमने शेयर कॉम्पैक्ट जो बेसिकली हम जिसमें इंटेंट बिल्ड कर रहे हैं। पहले क्या था, सिंपल हम इसे कॉल कर रहे थे स्टार्ट एक्टिविटी करके। अब यहाँ पे क्या कर लिया हमने, जैसे ही इन्फ्लेट होते वक्त हम चेक करवा ले रहे हैं कि हमारी जो इंटेंट है क्या वो नल तो नहीं है। और यहाँ पे गाइस इसके अंदर क्या कर लेते हैं, रिजॉल्व कर लेते हैं इसको एक्टिविटी को, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारे पास, ऑप्शन आ गया रिजॉल्व एक्टिविटी। और इसमें गाइस रिजॉल्व एक्टिविटी में हम क्या करेंगे, हमें क्या चाहिए होगी, एक तो रिक्वायर होगी एक्टिविटी का। तो यहाँ पे गाइस आ गया है हमारा रिक्वायर एक्टिविटी, ओके, जिसको मुझे रिजॉल्व करवाना है। एंड कौन हैंडल करेगा इसे, पैकेज मैनेजर हैंडल करेगा, ओके। अब गाइज आप इसे नेक्स्ट लाइन में भी लिख सकते हो, या फिर इसे थोड़ा सा गाइस टेक्स्ट को छोटा कर लेते हैं ताकि आपको बेटर लगे। अब यहाँ पे गाइस क्या कंडीशन हो गई है, ये मैंने दे दिया है कि अगर हमारा नल होता है तो जो ये है कि क्या करें, रिजॉल्व कर दे एक्टिविटी को, ये तो हो गया। लेकिन अब ये कंडीशन अगर ट्रू हो जाती है, मतलब ये रिजॉल्व नहीं होती है एक्टिविटी, तो हम क्या चाहते हैं कि हमारी जो मेन्यू है उसके साथ क्या हो, जो हमारी शेयर इंटेंट है उसके साथ क्या हो। तो गाइस उसका इंप्लीमेंटेशन कर लेते हैं। जो हमने लॉजिक यहाँ पे क्या सोचा था कि अगर हमारा शेयर इंटेंट को हैंडल करने के लिए कोई ऐप होगा ही नहीं हमारे फ़ोन में, जो ऐप है हमारा फ़ोन पे, उसे क्रैश होने से अच्छा हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, उसे इनविजिबल कर देते हैं, राइट। तो सिंपल इसे क्या कर लेते हैं, इनविजिबल कर देते हैं। तो यहाँ पे क्या आ गया, मेरा मेन्यू आ गया। एंड यहाँ पे क्या कर लेते हैं गाइस, आइटम फाइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, हमारा फाइंड आइटम आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या दे देंगे, आईडी दे देंगे, simple R dot I D dot क्या आ जाएगा, हमारा शेयर आ जाएगा। मुझे शेयर ही तो फाइंड करनी थी। और सिंपल इसे क्या कर देता हूँ गाइस, अगर विजिबिलिटी मैं यहाँ से हटा दूँ इसकी, इज विजिबल, यहाँ पे आप देख सकते हो इज विजिबल आ गया। तो सिंपल अगर मैं इसे यहाँ पे क्या कर दूं, फॉल्स कर दूं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इस पार्ट में गाइस क्या हो रहा है हमारे कि अगर मैंने क्या कर दिया, अगर यहाँ पे हमारी जो शेयर इंटेंट है वो रिजॉल्व नहीं होती है, इससे पता लग गया हमें कि अगर ये कंडीशन ट्रू हुई, अगर हमारा इफ कंडीशन के अंदर चला गया तो मतलब हमारी कंडीशन रिजॉल्व नहीं हुई। तो कंडीशन अगर रिजॉल्व नहीं होती तो हमने उसे क्या दे दिया कि भैया तुम गायब हो जाना, गायब होना, हो जाना मतलब इनविजिबल हो जाएगा ये, राइट। एंड ये कंडीशंस खाली गाइस कब होगी, जो हमारे ऐप में जब कोई शेयर करने के लिए कोई चीज़ नहीं होगी तब। अब क्या करके देख लेते हैं गाइस, ये कॉन्सेप्ट हमारा अच्छे से हमने क्या कर दिया है, इस पे इम्प्लीमेंट कर दिया है। अब एक बार इसे रन करवा के देख लेते हैं कि हमारे ऐप पे बेसिकली ये कैसा शो हो रहा है एंड बेसिकली सब कुछ सही से हो रहा है या नहीं, राइट। ऐप रन हो चुका है एमुलेटर पे। एंड ये इस बात का गाइस ध्यान रखना, हमारा जो सेट टाइप है वो अब भी क्या है, कमेंटेड आउट है, राइट। तो मतलब इसको अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे क्या लॉजिक है हमारे ऐप का कि हमारे पास कोई ऐप नहीं है हैंडल करने के लिए हमारी शेयर इंटेंट को। तो अब देख लेते हैं गाइस यहाँ पे प्ले करके एंड यहाँ पे सिंपल इसको सिलेक्ट कर लेते हैं एंड किस पे चलते हैं, अपने वन स्क्रीन पे चलते हैं। एंड आप देख सकते हो गाइस जैसी मेरी यहाँ पे गेम फ्रेगमेंट आ गई, गेम वन फ्रेगमेंट, तो यहाँ पे हमारा शेयर मेन्यू था वो क्या हो चुका है, जो हमारा शेयर इंटेंट था वो क्या हो चुका है, गायब हो चुका है। एंड इससे क्या हुआ कि अगर हमारा यहाँ पे टाइप है ही नहीं, राइट, बेसिकली कोई एक्टिविटी अगर हैंडल नहीं कर पा रही है टाइप को, तो यहाँ पे क्या नहीं दिखाएगा, रिजॉल्व ही नहीं दिखाएगा एंड यहाँ पे हिडन हो जाएगा। अब क्या करके देख लेते हैं गाइज, एक बार यहाँ पे टेस्ट करके देख लेते हैं। इसे तो अभी हमने क्या करके देख लिया, हाइड करके देख लिया। अब इसको कमेंट आउट हटा देते हैं यहाँ पे एंड इसे क्या करके देख लेते हैं। अब ये हैंडल करने के लिए रेडी है तो इसे भी एक बार रन करवा के देख लेते हैं कि हमारा ये वाला जो लॉजिक है जब हमारे टाइप दे रहा है तब शो हो रहा है या नहीं। तो गाइस यहाँ पे आ चुका है हमारा ऐप एंड सिंपल क्या करके देख लेते हैं, दोबारा दोबारा टेस्ट करके देख लेते हैं। And simple data binding on create view and Gradle आ गया, यहाँ पे आ गया गाइस हमारा गेम वन फ्रेगमेंट। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो जैसी हमारी अब क्योंकि हमने यहाँ पे टाइप दे दिया है तो यहाँ पे क्या आ गया, हमारे पास शेयर इंटेंट का बटन आ चुका है ओवरफ्लो मेन्यू में।
एंड यहाँ पे आप शेयर करोगे तो फिर से वही ऑप्शंस हमारे पास आ गए। तो गाइस यहाँ पे क्या हो गया, हमारा एक पार्ट कंप्लीट हो गया है। एंड इसमें बेसिकली हमने क्या क्या करा, यहाँ पे हमने एक शेयर इंटेंट सेट करा, शेयर इंटेंट पे हमने शेयर, शेयर कॉम्पैक्ट यूज़ करा ताकि ज़्यादा अच्छे से हम बिल्ड कर सकें एंड ईजिली बिल्ड कर सकें। एंड uh, उसके बाद गाइस हमने यहाँ पे एक चीज़ और चेक करी, एक कंडीशन और सीखी कि इन केस हमारा जो डेटा टाइप है जो हम अपनी इंटरनेट भेज रहे हैं, अगर दूसरी एक्टिविटी उसे रिसीव करने के लिए रेडी नहीं है, कोई ऐप नहीं है आपके फ़ोन में, तो उसे कैसे बचा सकते हैं, किससे, क्रैश होने से। एंड ये क्या है, एक पॉसिबिलिटी है गाइस जो हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, ये एक छोटा सा सॉल्यूशन है, इसके अभी और भी सॉल्यूशन है और आगे की जो क्लासेस हैं उसमें डिस्कस करेंगे गाइस। ये वाली कंडीशन अभी हमारे सामने बहुत बार आनी है तो उसमें और कुछ सॉल्यूशंस देखेंगे कि कैसे और सॉल्यूशंस हो सकते हैं और बेटर सॉल्यूशन इससे भी। ये खाली क्या है, एक वर्क अराउंड है, छोटा सा वर्क अराउंड है, ये परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। आप यूज़ कर सकते हो बट फिर भी इससे बेटर सॉल्यूशंस भी हैं जो क्या कर सकते हैं, इसे हैंडल कर सकते हैं। किस पे चलते हैं गाइस, नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं एंड किस पे बढ़ते हैं, क्योंकि अब हमारे क्या है गाइज, ये हमारा नेविगेशन अब क्या है, फिनिश होने वाला है, तो इस पे जल्दी से क्या कर लेते हैं, फिनिश कर लेते हैं। सो गाइज अब हमारा यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप इंप्लीमेंट कर लेते हैं। नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होने वाला है गाइज, यहाँ पे हम Navigation Drawer ऐड करने वाले हैं। Navigation Drawer जैसे 90% लोगों को पता होगा, जैसे साइड ड्रॉर होती है हमारी। एंड सिंपल क्या करेंगे हम यहाँ पे एक हैमबर्गर जो हमारा बटन कहते हैं, हैमबर्गर बटन भी कहते हैं ऐसे कुछ लोग, तो बेसिकली यहाँ पे जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे हमारा जो स्लाइड होगा एनिमेशन के साथ यहाँ पे ड्रॉ स्लाइड होगा। एंड यहाँ पे हमारे क्या होगी गाइस, दो फ्रेगमेंट्स आ जाएंगे, रूल्स एंड अबाउट, राइट, हमारी दो डेस्टिनेशन आ जाएंगी। अब इस चीज़ का गाइस ध्यान रखना है जो हम इम्प्लीमेंटेशन करने वाले हैं, जो हमारा ड्रॉर होता है वो जो अभी तक हम कैसे कर रहे थे, स्टैकिंग कर रहे थे, राइट। अभी हम अगर इस पर क्लिक करेंगे एंड जब हम जैसे यहाँ पे इस वक्त Navigation Drawer में हमारा रूल्स है, राइट, हम यहाँ पे रूल्स पे क्लिक करेंगे एंड रूल्स पे गया एंड जब हम बैक करेंगे तो दोबारा हमारा, हमारा क्या आ जाएगा, जो होम स्क्रीन है वो आ जाएगा। तो गाइस इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना, जो हमारी Navigation Drawer होती है वो जो स्टैक में पुट करती है तो वो हमेशा स्टार्ट कहाँ से होती है, हमारे होम स्क्रीन से शुरू होती है। तो बेसिकली जो उसमें स्टार्ट डेस्टिनेशन होती है वो हमेशा होम स्क्रीन रहती, रहती है। एंड जो आप जैसे रूल्स पे क्लिक करोगे तो वो क्या हो गई, डेस्टिनेशन हो गई, रीच डेस्टिनेशन। तो जो बीच की हमारी फ्रेगमेंट होती है जो हमें पुश कर रही है, राइट, वो स्टैक से क्या हो जाती है, पॉप हो जाती है। जब आप बैक करोगे तो यहाँ पे क्या होगा, सिंपल हमारा किस पर आ जाएगा, दोबारा से होम स्क्रीन पर आ जाएगा जब हम यहाँ से बैक करेंगे, ओके। तो इसके लिए मुझे एक्शन ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। एंड सिंपल हम क्या लॉजिक इंप्लीमेंट कर सकते हैं, अपने ड्रॉर का लॉजिक इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो गाइस अब क्या देख लेते हैं कि कैसे हमें जो हमारी Navigation Drawer है वो ऐड करनी है अपने ऐप में, ताकि हमारा ऐप थोड़ा सा और क्या लगे, बेटर लगे। सो गाइस किस पर आ चुके हैं हम, अपने एंड्रॉइड स्टूडियो में आ चुके हैं। यहाँ पे हमारी बेसिकली सबसे पहले किस पे चलते हैं, अपने ग्रेडल फाइल पे चलते हैं। एंड ग्रेडल फाइल में एक चीज़ गाइस आप ध्यान रखना है, कौन सा है, मॉड्यूल वाली ग्रेडल फाइल है। एंड uh, कुछ लोगों के हो हो सकता है इसमें ऐड ना हो, वैसे ये डिफ़ॉल्ट ऑफ इम्प्लीमेंटेशन आती है क्योंकि गाइस जो हमारी Navigation ड्रॉ होती है कौन सी मटेरियल डिज़ाइन है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखना गाइस, जो हमारी मटेरियल डिज़ाइन की डिपेंडेंसी है वो आपके उसमें क्या होनी चाहिए, ग्रेडल में ऐड होनी चाहिए। अब ये बाय डिफ़ॉल्ट आती है तो गाइस हो सकता है आपको इसकी भी इशू लेने की इतनी ज़रूरत नहीं है। बाय डिफ़ॉल्ट क्या होती है, अब ये आती है प्रोजेक्ट्स में जब आप क्रिएट करोगे तो ऑटोमेटिकली ये डिपेंडेंसी ऐड होती है। बट जस्ट इन केस अगर किसी के उसमें ना ऐड हो तो आप सिंपल क्या कर लो, ये वाली डिपेंडेंसी अपने उसमें ऐड कर लेना। ओके, इसके बाद गाइज ये हो गया हमारा फर्स्ट स्टेप। इसके बाद किस पे चलता है, अपने सेकंड स्टेप पे चलते हैं, जो क्या होने वाला है, हमारा नेविगेशन होने वाला है। अब गाइज हमारे नेविगेशन में अबाउट फ्रेगमेंट है, सारी हो गई है, बस एक कौन सी बची है, रूल फ्रेगमेंट बची है, तो वो भी ऐड कर लेते हैं ताकि इसको क्या कर सकें हम यूज कर सकें किस में, हमारे नैव ड्रॉ में। तो यहाँ पे क्या आ गई है, हमारी रूल्स फ्रेगमेंट भी आ चुकी है, राइट। तो यहाँ पे गाइस इसकी यहाँ पे हमारी ये भी आईडी लेबल सारे क्रिएट हो चुके हैं, राइट। आईडी क्या है इसका, रूल्स फ्रेगमेंट है, लेबल भी यहाँ पे आ गया। तो गाइस मैंने आपको बताया था जैसे हमने यहाँ पे अबाउट फ्रेगमेंट यूज करा था ओवरफ्लो मेन्यू में, राइट, कि हमने सिंपल जो उसकी आईडी थी रूल्स फ्रेगमेंट की डायरेक्टली वो डेस्टिनेशन के लिए यूज कर ली थी, तो सिंपल सॉरी अबाउट फ्रेगमेंट की। तो ऐसी जो हमारी रूल्स फ्रेगमेंट है गाइस, रूल्स फ्रेगमेंट की भी जो आईडी होने वाली है हमें यूज करनी है ताकि हम डायरेक्टली क्या कर सकें, पुश कर सकें उसे डेस्टिनेशन पे। तो गाइस यहाँ पे ये तो हो गया हमारा एक पार्ट। अब यहाँ पे क्या कर लेते हैं, एक Navigation ड्रॉ क्रिएट कर लेते हैं, मेन्यू क्रिएट कर लेते हैं, क्योंकि मुझे मेन्यू तो शो करना है। ये हमारा जो Navigation ड्रॉ होता है गाइस, ये भी क्या है, एक मेन्यू रिसोर्स टाइप है। सो गाइस यहाँ पे सिंपल हम क्या कर सक कर देंगे, मेन्यू पे राइट क्लिक करके एक नया मेन्यू ऐड कर देंगे, menu resource file. And guys आप ये काम सिंपल यहाँ पे रिसोर्स फाइल भी ऐड कर सकते हो, न्यू रिसोर्स फाइल पे रिसोर्स फाइल ऐड करके सिंपल मेन्यू में ऐड कर सकते हो, डायरेक्टली भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, कैसे दिल करे आपका वैसा कर लेना। तो यहाँ पे एक मेन्यू रिसोर्स फाइल ऐड कर लेते हैं। एंड यहाँ पे इसका क्योंकि ये नैव ड्रॉ का मेन्यू होने वाला है तो इसका नाम रख देते हैं nav drawer menu, nav drawer menu. Okay, and simple क्या कर देते हैं गाइस, इसे सिलेक्ट कर देते हैं। हमें यहाँ पे कोई फाइल चेंज करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने सिंपल किस में करा है, ये अपने मेन मेन्यू में ही क्रिएट करा था। तो यहाँ पे क्या आ गया है गाइस, हमारा मेन्यू का कंपोनेंट ट्री आ गया है। अब गाइस मुझे क्या करना है, इसमें मेन्यू आइटम ऐड करने हैं क्योंकि मुझे यहाँ पे दो मेन्यू आइटम शो करने थे तो वो ऐड कर देते हैं। तो सिंपल यहाँ से मेन्यू आइटम आप स्क्रॉल करके यहाँ पे क्या कर सकते हो, ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो। एंड दूसरा भी ड्रॉप कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या आ गया, मेरे दो मेन्यू आइटम आ गए हैं, राइट। अब इस मेन्यू आइटम का जो हमारा फर्स्ट वाला मेन्यू आइटम है, इसका यहाँ पे आप देख सकते हो आईडी आइटम आइकन देने हैं हमें। तो यहाँ पे डायरेक्टली गाइस क्या दे देते हैं, जो अपनी रूल्स फ्रेगमेंट है, फर्स्ट अपनी कौन सी है, रूल्स फ्रेगमेंट थी, फिर कौन सी थी, अबाउट फ्रेगमेंट थी। तो यहाँ पे क्या दे देते हैं, आईडी दे देते हैं। एंड यहाँ पे डायरेक्टली गाइस क्या दे देते हैं, रूल्स फ्रेगमेंट। ओके, तो यहाँ पे क्या आ गई, मेरी रूल्स फ्रेगमेंट आईडी आ गई। अब क्या दे देते हैं गाइस, इसका टाइटल दे देते हैं। तो यहाँ पे हमारा एट द रेट स्ट्रिंग में गाइस ऑलरेडी क्या है, हमारा आइटम गिवन है यहाँ पे। तो यहाँ पे स्ट्रिंग ले लेते हैं, सिंपल स्ट्रिंग। एंड स्ट्रिंग में क्या चाहिए गाइस, मुझे यहाँ पे रूल्स चाहिए, तो यहाँ पे क्या ले लेते हैं, रूल्स ले लेते हैं। एंड इसके बाद हमें क्या चाहिए, जो हमारा आइकन है वो सेट करना है, तो एट द रेट ड्रॉएबल। तो यहाँ पे आ गया गाइस हमारा ड्रॉएबल। एंड यहाँ पे क्या ले लेते हैं, रूल्स। तो यहाँ पे आ गया गाइस हमारे क्या, ड्रॉएबल रूल। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस, कोड में जाओगे तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं यहाँ पे क्या आ गए, हमारा आइकन भी आ गया है, रूल्स फ्रेगमेंट आईडी आ गई है, और सिंपल क्या आ गया है, हमारा टाइटल आ गया है, राइट। अब यहाँ पे ये तो एक आइटम है, ये दूसरा आइटम है, तो इसमें थोड़ी सी स्पेसिंग कर देते हैं ताकि आपको बेटर समझ में आए। एंड अब क्या कर लेते हैं, जो दूसरा हमारा आइटम है उसको दे देते हैं। ये तो क्या हो गई, हमारी रूल्स हो गई है आइटम फर्स्ट वाली, आपको यहाँ पे दिख भी रहा होगा रूल्स लिख के आने लगा, राइट। अब यहाँ पे क्या दे देते हैं गाइस, अब हमारी जो अबाउट फ्रेगमेंट है वो दे देते हैं। तो यहाँ पे क्या आ गई, अबाउट फ्रेगमेंट आ गई। एंड गाइस इस चीज़ का ध्यान रखना, जो आपका यहाँ पे बेसिकली आप आईडी दे रहे हो, आईडी क्या होनी चाहिए, एग्जैक्ट होनी चाहिए, राइट। अब यहाँ पे एट द रेट स्ट्रिंग ले लेते हैं एंड यहाँ पे क्या ले लेते हैं, अबाउट आ गया गाइस हमारा। एंड देन क्या कर देते हैं, आइकन ऐड कर देते हैं इसमें। एंड आइकन में गाइस क्या आएगा यहाँ पे हमारा, हम्म, यहाँ पे गाइस आइकन ले लेते हैं, तो at the rate drawable. And guys यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा, एंड्रॉइड आ जाएगा। तो गाइस ये क्या कंप्लीट हो गया, जो हमारी नेव ड्रॉ का मेन्यू था वो कंप्लीट हो गया, राइट।